ये एक बौद्ध धर्म स्थल है जो फर्रुखाबाद जिले के पखना रेलवे स्टेशन से 7 मील दूर काली नदी के तट पर स्थित है। इसका प्राचीन नाम संकाश्य है। कहते हैं बुद्ध भगवान स्वर्ग से उतरकर यहीं पर आए थे, इसीलिए बौद्ध इसे अपना तीर्थ स्थल मानते हैं। वर्तमान में Sankissa टीले पर बसा छोटा सा गांव है। टीला दूर तक फैला हुआ है। कभी ये किला था। किले के भीतर ईंटों के ढेर पर बिसहरी देवी का मंदिर है। पास ही अशोक स्तंभ का शीर्ष है जिस पर हाथी की मूर्ति निर्मित है। Sankissa का उल्लेख महाभारत में किया गया है। यह नगर पांचाल की राजधानी काम्पिल्य से अधिक दूर नहीं था। महाजनपद युग में Sankissa पांचाल जनपद का प्रसिद्ध नगर था। महान सम्राट अशोक ने Sankissa में इस स्थान को विकसित किया था और यहाँ प्रसिद्ध अशोका स्तंभ का निर्माण कराया था। अपनी यात्रा के उपलक्ष्य में एक स्तूप व बुद्ध की मां के नाम एक मंदिर का निर्माण भी कराया, जिसे हम आज विसारी देवी मंदिर के नाम से जानते हैं। चीनी यात्री फायान ने 405 से 411 में व ह्यनसैंग ने 637 से 638 की अपनी यात्रा में इसका विवरण दिया है। सन 1842 में कनिंघम ने यहाँ खुदाई करा इस जगह को जीवंत किया, जहां दूर विदेश से बौद्ध यात्री भारी संख्या में आते हैं। अभी हाल ही में सरकार ने इस स्थल को पर्यटन के रूप में विकसित करने व रोड व हवाई अड्डों से जोड़ने की घोषणा की है।